Prokaryotic cells. The prokaryotic cells are represent by bacteria. ये बोल रहा है कि जो प्रोकैरियोटिक सेल्स है उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि प्रदर्शित कर रहे हैं एक बैक्टीरिया के अकॉर्डिंग। जैसे कि ब्लू ग्रीन एल्गी, ये हमारे पास एक तरीके की एल्गी होती है, लेकिन इसका जो दूसरा नाम है वो है साइनोबैक्टीरिया। अगला है यहाँ पे एग्जांपल माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा हमने पहले पढ़ रखा था कि mycoplasma is a smallest cell, ठीक है, सबसे छोटी जो सेल है वो माइकोप्लाज्मा है। फिर हमारे को देखने को मिला पीपीएलओ, जिसका फुल फॉर्म है pleuro pneumonia like organism. They are generally smaller, ये जनरली कैसे होते हैं, स्मॉलर होते हैं, एंड मल्टीप्लाई, और ये मल्टीप्लाई कर लेंगे more rapidly than the eukaryotic cells, यानी कि अगर इनको एक से दो बनाना है या दो से चार बनाना है तो यह बहुत तेज़ी से रैपिडली क्या करेंगे, मल्टीप्लाई हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि यूकैरियोटिक सेल्स की तरह होगा। यूकैरियोटिक सेल्स को अप्रॉक्स ह्यूमन जो सेल होती है उसको 24 आवर्स ही होते हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ पर जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं, वो बहुत जल्दी क्या कर लेती है, मल्टीप्लाई कर लेती है। They may vary greatly in shape and size, और इनका जो शेप है और जो साइज़ है वो भाई वेरी करता है, ऐसा नहीं है कि हर किसी का शेप और साइज़ सेम रहने वाला है। द फोर बेसिक शेप्स, यहाँ पर हम चार बेसिक शेप की बात कर रहे हैं ऑफ बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के आर बेसिलस, पहला है यहाँ पर बेसिलस जिसको हम बोलते हैं रॉड लाइक, दूसरा है हमारे पास कोकस जिसको हम स्फेरिकल बोलते हैं, फिर हमारे पास वेब्रियो आ जाता है जिसको हम कॉमा शेप बोलते हैं, और स्पायरलम आ जाता है जिसको हम बोलते हैं स्पाइरल शेप। ठीक है, ये चार तरीके के शेप आपको पता होना चाहिए। कभी कभी पूछ लिया जाता है विच शेप इज दिस, या ऑप्शन दे देगा या डायग्राम दे देगा, तो तुम्हारे को पता होना चाहिए। The organism of the prokaryotic cells is fundamentally similar even though prokaryotic exhibit a wide variety of shape and function. ये बोल रहा है कि फंडामेंटली प्रोकैरियोटिक एक जैसे ऑर्गेनाइज हुए हुए होते हैं और ये एग्जिबिट करते हैं बहुत लंबी वैरायटी में, मतलब बहुत ज़्यादा फैले हुए होते हैं शेप और फंक्शन में, यानी कि इनका जो काम होगा वो बहुत ही बड़ा बड़ा काम होगा, ऐसा नहीं कि छोटा मोटा काम करेंगे, काफ़ी बड़ा बड़ा काम कर सकते हैं। आगे देखो, <clears throat> all prokaryotics have a cell wall, जो भी प्रोकैरियोटिक है उसके पास क्या है, सेल वॉल है surrounding the cell membrane, cell membrane के चारों तरफ, एक्सेप्ट इन माइकोप्लाज्म, लेकिन माइकोप्लाज्म के ऊपर कोई भी सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती। यहाँ पर अगर तुम्हारे को स्ट्रक्चर देखने की बात करें तो ये टिपिकल बैक्टीरिया है, इसको हमने पीपीएलओ बोल दिया है, और ये हमारे पास वायरस है। तो ये स्पेरिला करके होता है, इसमें फ्लैजिला का ध्यान रखना है कि स्पेरिला वाले जो होते हैं उनके अंदर फ्लैजिला देखने को मिल जाता है। आगे देखो, the fluid matrix filling the cell in the cytoplasm, और जो फ्लूइड की तरह होता है, पानी की तरह भरा हुआ होता है सेल के अंदर, उसको हम बोलते हैं cytoplasm. There is no well defined nucleus, लेकिन इसके अंदर कोई भी वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता, यानी कि आप ये नहीं बता सकते कि यही न्यूक्लियस है, मतलब बिल्कुल कंफर्म नहीं बता सकते। The genetic material is basically naked, और जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो नंगा पुंगा बना पड़ा होगा भाई, समझ रहे हो, उसके पास इन्वेलप है ही नहीं, या मैं बोल सकता हूँ सेल मेम्ब्रेन ही नहीं है न्यूक्लियस के पास, नॉट इन्वेलप, हाँ यहाँ बोल भी रहा है कि not enveloped by a nuclear membrane, और कोई भी इन्वेलप की तरह या उसकी मेम्ब्रेन की तरह कोई भी चीज़ वहाँ पर पाई नहीं जा रही है। In addition to genomic DNA, और उसके अंदर एडिशन हो जाएगा जीनोम का, जिसे हम डीएनए बोल रहे हैं, the single chromosome circular DNA होता है।
ठीक है, सिंगल ये याद होना चाहिए कि जो प्रोकैरियोटिक्स होते हैं उसमें ज़्यादातर सिंगल क्रोमोसोम देखने को मिलेगा हमारे को और सर्कुलर डीएनए होता है। Many bacteria have small circular DNA और काफ़ी सारे बैक्टीरिया ऐसे हैं जिनके अंदर छोटे छोटे से डीएनए होते हैं और side the genomic DNA, genomic DNA से अलग। ये क्या हुआ? <coughs> ओके, तो और side the genomic DNA, DNA जो एक्चुअल में है उससे अलग पड़े हुए होंगे छोटे वाले DNA. The smaller DNA called plasmids, जो छोटे छोटे से डीएनए होते हैं। हमने ये वाली जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो हमने दो बार रिकॉर्ड कर ली, लेकिन एक बार वीडियो मतलब रिकॉर्ड नहीं हो पाई, दूसरी बार ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाई, तो इसलिए मेरे को वापस से बनाना पड़ रही है। तो ये जो तुम्हारे को दिखा रहा है ये प्लास्टिड दिख रहा है, जो एक्चुअल में डीएनए नहीं है, डीएनए से अलग है पड़ा हुआ, ठीक है, उसको हम प्लास्टिड बोल रहे हैं। द प्लाज्मिड, ओके प्लास्टिड नहीं plasmid, the plasmid DNA confirm certain unique phenotypic characters. इसके अंदर अगर कुछ ना कुछ जो हमारे पास प्लाज्मिड है उस the plasmid DNA confirm certain unique phenotypic character to such bacteria. जो प्ला-, प्लाज्मिड है उसकी वजह से बैक्टीरिया के अंदर कोई ना कोई फिनोटिपिक कैरेक्टर्स आते हैं, यानी कि उसकी जो बाहरी बनावट होगी या बाहरी बनावट के अंदर जो भी बदलाव आ रहे हैं वो प्लाज्मिड डीएनए के द्वारा आ रहे हैं। Okay, one such character is resistance to antibiotics. इनमें से एक ऐसा भी कैरेक्टर होता है जो रेजिस्टेंस करता है, यानी कि रुकावट डालता है एंटीबायोटिक्स को। जैसे कि हमने कोई भी मेडिसिन्स खाई तो मेडिसिन्स क्या है, हमने एंटीबायोटिक्स ली, ठीक है, एंटीबायोटिक्स क्या करेगी, उस बैक्टीरिया को मारने की कोशिश करेगी, लेकिन डीएनए प्लाज्मिड वाला जो होगा वो रेजिस्ट करेगा एंटीबायोटिक को, वो रोकना चाहेगा कि हमारा जो बैक्टीरिया वो मर नहीं जाए, ख़त्म नहीं हो जाए, तो थोड़ा सा रोकना चाहेगा, ठीक है। आगे देखो, इन हायर क्लासेस, लेकिन हम बड़े क्लासेस में यू विल लर्न, पढ़ेंगे that this higher plasmid DNA is use to monitor bacterial transformation. क्या प्लाज्मिड का यूज़ होता है डीएनए को ट्रांसफॉर्म करने के लिए एक उससे दूसरे फॉरेन डीएनए में, यानी कि एक डीएनए फॉरेन डीएनए में ट्रांसफ़र होने के लिए क्या हम उसको मॉनिटर करते हैं, उसको देखते हैं, यानी कि जो प्लाज्मिड है वो, यानी कि यही यहाँ से इसको निगाह रखेगा कि ये ट्रांसफ़र हो रहा है या नहीं हो रहा फॉरेन डीएनए के साथ। आगे देखो, nuclear membrane is found in eukaryotes. Nuclear membrane पाई जाती है यूकैरियोट्स के अंदर, नो ऑर्गेनील्स, लेकिन कोई भी ऑर्गेनील्स नहीं होता है प्रोकैरियोट्स के अंदर। देखो ये कहना चाह रहा है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाएगी यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर, लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर ऑर्गेनील्स होते हैं वो ऑर्गेनील्स PROKARYOTIC सेल्स के अंदर नहीं पाए जाएंगे। Like the one in eukaryotes, जैसे कि यूकैरियोट्स में होते हैं, are found in prokaryotic cell except for ribosome. लेकिन राइबोसोम जो है वो तुम्हारा अ, उसमें भी पाया जाएगा, यानी कि PROKARYOTIC सेल्स में भी पाया जाएगा और साथ ही साथ यूकैरियोटिक सेल्स में भी पाया जाएगा। Prokaryotes have something unique. Prokaryotes के पास कुछ ना कुछ ऐसा कैरेक्टर है जो भाई यूनिक है in the form of inclusion. अब इसमें देखो कुछ इंक्लूजन है, जैसे कि specialised differentiated from form of cell membrane called mesosome. एक जो है ना यहाँ पर सेल मेम्ब्रेन डिफरेंशिएशन होके हमारे पास मीसोसोम बना लिया, यानी कि साथ ही साथ हमारे पास सेल मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन के साथ साथ एक मेम्ब्रेन हमारे को और देखने को मिली जिसका नाम हमने रखा है मीसोसोम, ठीक है। ये डिफरेंशिएट होके बनी है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, मीसोसोम बोल रहे हैं, ओके।
The characteristics of prokaryotes, they are essentially infolding of cell membrane. ये भाई कैरेक्टर है प्रोकैरियोट्स का, यानी कि अगर मैं मीसोसोम देख लेता हूँ सेल के अंदर तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो सेल है वो PROKARYOTIC CELL से, और साथ ही साथ उस मीसोसोम के अंदर इनफोल्डिंग यानी कि कुछ ना कुछ फोल्ड्स होंगे ऐसे बने हुए, ठीक है, कुछ ना कुछ फोल्ड्स होंगे। आगे देख लो, cell envelope and its modification. जो हमारे पास सेल इन्वेलप है यानी कि सेल का जो लिफाफा है और उसके अंदर मॉडिफिकेशन कैसे कैसे हो रही है। Most prokaryotic cells particularly the bacterial cells, ये बोला ज़्यादातर अगर हम PROKARYOTIC CELLS की बात करें और उसमें भी हम बैक्टीरियल सेल ले रहे हैं, have a chemically complex cell envelope. ये जो बना हुआ है वो केमिकली एक कॉम्प्लेक्स सेल इन्वेलप से मिलकर बना है, यानी कि जो इसका इन्वेलप होगा वो केमिकली बहुत ज़्यादा चीज़ों से मिलकर बना होगा। The cell envelope consist of a tightly bound three layered, तीन लेयर्ड पाई जा रही हैं structure. We know that the outermost, पहली वाली जो है वो बाहर की तरफ होती है जिसको हम बोलते हैं glycocalyx, followed by the cell wall, और ये सेल वॉल को फॉलो करेगी, and then the plasma membrane, यानी कि हमारे पास तीन लेयर पाई जाएँगी PROKARYOTIC CELLS के अंदर, ठीक है। जो पहली वाली सेल होगी वो हम बोल सकते हैं ग्लाइकोकैलिक्स, दूसरी वाली सेल वॉल, तीसरी वाली plasma membrane. Okay, <clears throat> Although each layer of the envelope perform distinct function, they act together as a single protective unit. और तीनों के तीनों मिलके एक सिंगल प्रोटेक्टिव यूनिट बनाती हैं। Bacteria can be classify into two groups. Bacteria को हम क्लासीफाई किया है दो ग्रुप्स में on the basis of the difference in the cell envelope. उसके सेल इन्वेलप के द्वारा कि भाई उसका जो सेल का लिफाफा है उसके अकॉर्डिंग हमने, अ, जो प्रोकैरियोट्स है या बैक्टीरिया है उनको हमने दो उसमें डिवाइड कर दिया। पहला देख लो रिस्पॉन्ड स्टेनिंग, अगर उसने रिस्पॉन्स किया स्टेनिंग प्रोड्यूसर पर, प्रोसीजर पर, जैसे कि मान लो मैंने पेंट किया यहाँ पर, तो इसके ऊपर अगर डाई दिख गई तो हमने बोल दिया वो ग्राम पॉजिटिव है। देखो यहाँ पर बोल रहा है by gram positive. Those that take up the gram stain, अगर उसने ग्राम स्टेन को ले लिया, यानी कि अगर उसने डाई को ले लिया, जैसे कि मैं इस पर डाई करूं तो इसने ये डाई को ले लिया, तो ये कहलाएगा gram positive, and the other that do not are called gram negative. और मैंने एक और पे किया, लेकिन वहां पर मैं अगर यहाँ पर करूँ तो यहाँ पर नहीं हो रहा, तो ये वाला जो बैक्टीरिया कहलाएगा वो ग्राम नेगेटिव कहलाएगा, ठीक है। आगे देखो, glycocalyx differ in composition and thickness. ये बोल रहा है ग्लाइकोकैलिक्स जो है वो कहीं ना कहीं बदला हुआ होता है और इसका जो बनावट है, कंपोजिशन है एंड थिकनेस, और उसकी जो मोटाई है वो भी डिफर होती है। यानी कि ये नहीं कह सकते आप कि हर बैक्टीरिया के अंदर सेम ग्लाइकोकैलिक्स रहने वाला है, कहीं ना कहीं वो बना हुआ किसी और से केमिकल से मिलकर बना होगा, या कहीं ना कहीं उसकी मोटाई कम होगी या पतला ज़्यादा होगा, ऐसा हो सकता है, ठीक है। अमंग डिफरेंट बैक्टीरिया, अलग-अलग बैक्टीरिया के अंदर। It could be a loose sheet called slime layer. इसके पास अगर ढीली ढाली शीट है, कैसी है, ढीली ढाली शीट है, तो उसको हम बोलते हैं स्लाइम लेयर, ठीक है। आगे देख लो, in some well in other it may be thick and tough. अगर वो किसी, अ, मतलब किसी हिसाब से अगर बहुत मोटी है और टफ मतलब कठोर है थोड़ी, तो उसको हम बोलते हैं कैप्सूल। क्या बोलते हैं हम उसको? कैप्सूल बोलते हैं।
The cell wall determines the shape of the cell and provide a strong structural support to prevent the bacterium from bursting and collapsing. ये बोल रहा है कि जो हमारे पास सेल वॉल है, क्या है सेल वॉल जो हमारे पास है वो भाई एक शेप देती है हमारी सेल को एंड प्रोवाइड स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर, और उसको एक प्रोवाइड करेगी एक कठोर सा एक अच्छा सा स्ट्रक्चर जिससे कि बैक्टीरिया बस्ट ना हो जाए और कोलैप्सिंग, यानी कि बस्ट मतलब फट नहीं जाए, कोलैप्स का मतलब होता है एक दूसरे से चिपक नहीं जाए। तो सेल वॉल का होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर देखो सेल वॉल प्रेजेंट है किसी भी बैक्टीरिया के अंदर तो उसको हम एंटीबायोटिक देके बहुत जल्दी से तोड़ सकते हैं। जैसे कि माइकोप्लाज्मा के केस में क्या होगा, उसमें सेल वॉल है ही नहीं तो उसको थोड़ा थोड़ा मुश्किल हो जाता है और बीमारी लंबे समय तक चलती है जिसके पास अगर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती। आगे देखो, the plasma membrane is selectively permeable. जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो सेलेक्टिवली परमेबल है। सेलेक्टिवली परमेबल का मतलब होता है कि तुम्हारे को वो सेलेक्ट कर करके अपने अंदर लेगी, ठीक है। तो plasma membrane is a selectively permeable in nature, nature के अंदर, एंड इंटरेक्ट, और ये इंटरेक्ट करती है विथ आउटसाइड वर्ल्ड, बाहरी दुनिया से। This membrane is similar structurally to that of eukaryotes, ये बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे यूकैरियोट्स के अंदर देखने को मिली है, ठीक है। जैसे कि मान लो हमारी जो सेल है, हमारी सेल के चारों तरफ क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो सेलेक्ट करके जो भी उसको चाहिए वो अपने अंदर ले लेगी सेल के अंदर। लेकिन मान लो एक बैक्टीरिया बैठा तो उसको अंदर लेना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, वो बना कर देगी। तो इसलिए ये बोल रहा है कि PROKARYOTIC CELLS और यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर ये चीज़ें सेम देखने को मिल रही हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। Okay, a special membrane structure is the mesosome. अब देखो वापस से वही लाइन आ रही है ऊपर वाली, जो स्पेशल एक स्ट्रक्चर है प्रोकैरियोट्स का वो है mesosome, which is found by the extension of plasma membrane into the cell. ये एक्सटेंड करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अंदर की तरफ सेल में, ठीक है। जैसे कि मान लो एक तरीके से ये तुम्हारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन है तो ये एक्सटेंड करेगा अंदर की तरफ किसमें, सेल के अंदर। तो ये वाला जो होगा, ये वाला, ये वाली जो लेयर है ये होगी मीसोसोम की, ओके, और ये वाली जो होगी वो तुम्हारे पास, आ, सेल मेम्ब्रेन होगी, ठीक है। These extension in the form of vesicle, tubules and lamella, ये इस फॉर्म में मिल सकती है तुम्हारे को। They help in cell wall, और ये देखो क्या बोल रहा है कि ये हेल्प कर रही है सेल वॉल फॉर्मेशन, यानी कि मीसोसोम हेल्प करती है सेल वॉल के फॉर्मेशन में। डीएनए रेप्लिकेशन, ये बात याद रख लेना, सेल वॉल के फॉर्मेशन में डीएनए रेप्लिकेशन, डॉटर सेल को डिवाइड करने में, यानी कि एक सेल से अगर दो सेल्स बनाना चाह रहा हूँ तो वहाँ पर मीसोसोम का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। They also help in respiration, और ये रेस्पिरेशन में भी हेल्प करती है PROKARYOTIC CELLS के अंदर। सिक्रीशन, किसी भी चीज़ को बाहर फेंकना है तब भी तुम्हारे पास मीसोसोम आएगी और वो बाहर फेंकेगी। To increase the surface area, अगर सेल का साइज़ बढ़ाना है, PROKARYOTIC CELLS का अगर साइज़ बढ़ाना है तो मीसोसोम के ही हाथ में होता है कि उसके सरफेस एरिया को बढ़ा दे। The plasma membrane and enzymatic content, और इसमें देखो क्या बोल रहा है कि इसके अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होगा और एंजाइमेटिक कंटेंट भी होगा। इन सम प्रोकैरियोट्स, अगर हम कुछ और प्रोकैरियोट्स की बात करें लाइक साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया का दूसरा नाम क्या है, blue green algae. There are other membrane extension, इसके ऊपर एक और मेम्ब्रेन पाई जाती है इनटू द साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के अंदर कॉल्ड क्रोमोटोफोर्स, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्रोमोटोफोर्स, हरा हरा कर देते हैं, क्रोमोटोफोर्स विच कंटेन पिगमेंट। और इसके अंदर क्या पिगमेंट होता है, देखो क्रोमोटोफोर्स जो वर्ड है वो आया है कहाँ से, क्रोमोजो, क्रोम से आया है, या मैं ऐसे कह सकता हूँ क्रोम का मतलब देखो अगर तुम गूगल पे आते हो तो सबसे पहले क्रोम वाले ऐप पे तुम क्लिक करते हो तो क्रोम वाला जो ऐप होता है उसके चारों तरफ कई सारे कलर्स होते हैं, तो क्रोम से ही क्रोमोटोफोर्स आ गया, ठीक है। और इसी वजह से हमने इसका नाम रख दिया पिगमेंट। आगे देखो बैक्टीरियल सेल्स में भी मोटाइल, बैक्टीरिया की जो सेल होगी वो मोटाइल भी हो सकती है और नॉन मोटाइल भी हो सकती है। मोटाइल का मतलब क्या होता है, मोटाइल का मतलब ये होता है कि एक बैक्टीरिया हमारे पास, अब ये बैक्टीरिया अगर अपनी पूंछ के द्वारा चल पा रहा है, ठीक है, तो ये कहलाएगा मोटाइल। ये क्या कहलाएगा, मोटाइल कहलाएगा। अगर मान लो इसके पास पूंछ ही ना हो तो वो बैक्टीरिया नॉन मोटाइल कहलाएगा। आगे देखो इफ मोटाइल, अगर वो मोटाइल है, they have thin filamentous extension from their cell wall called flagella. एक पतला सा धागे की तरह फिलामेंट की तरह बाहर निकलेगा सेल वॉल से, जिसे हम क्या बोलते हैं, फ्लैजिला बोलते हैं। इसको हम क्या बोलेंगे, flagella. Bacteria show a range in the number of arrangement of flagella. भाई ये अरेंजमेंट भी होता है इसका, जैसे कि मान लो आज इस ऐसे करके निकल रहा है, कल को अगर तुम दूसरा कभी बैक्टीरिया देखो तो ऐसे करके निकल रहा है, या मान लो एक ही से दो निकल गए छोटे छोटे, एक बड़ा निकला एक छोटा निकला, तो ये बोल रहा है कि अरेंजमेंट भी इनका कभी कभी अलग अलग होता है अलग अलग बैक्टीरिया के अंदर। Bacteria flagellum is composed of three part. Bacteria जो, बैक्टीरिया का जो फ्लैजिला है वो तीन पार्ट से मिलकर बना है। पहला है फिलामेंट, दूसरा है हुक और तीसरा है बेसल बॉडी। तो पहला वाला जो हिस्सा है जिसको मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है, इसको हम फिलामेंट बोलते हैं। और जैसे ही हुक की बात करेंगे तो वो जस्ट सेल वॉल के पास वाला हिस्सा होगा, लेकिन जो सेल वॉल के अंदर धसा हुआ होगा उसको हम बेसल बॉडी बोलते हैं। The filament is the longest portion, जो फिलामेंट वाला है वो सबसे लंबा पोर्शन है, and extend from the cell surface, और ये निकलता है सेल सरफेस से टू द आउटसाइड, बाहर की तरफ। बिसाइड फ्लैजिला, फ्लैजिला के साथ साथ हमारे को पिली एंड फेम्ब्रे देखने को मिलता है, ठीक है। एक और ये स्ट्रक्चर है, ये देखने को मिलते हैं। आल्सो सरफेस स्ट्रक्चर, यानी कि ये भी हमारे को सरफेस पे देखने को मिलते हैं ऑफ द बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के, but do not play a role in motility, लेकिन कोई भी रोल प्ले नहीं करते हैं मोटिलिटी के अंदर। समझ गए मेरी बात? ये कहना चाह रहा है कि पिलाई और फेम्ब्राई एक ऐसे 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 स्ट्रक्चर हैं जो मोटिलिटी में हेल्प नहीं करेंगे। मोटिलिटी में हेल्प जो करेगा वो फ्लैजिला ही करेगा। जैसे कि हमारा स्पर्म है, अगर स्पर्म के अंदर फ्लैजिला है तो वो मोटाइल होगा, ठीक है, वो स्पर्म बहुत तेजी से आगे बढ़ पाएगा, और पता लगा फ्लैजिला ही नहीं है तो क्या ही चलेगा स्पर्म भाई, समझ रहे हो। The pili are elongated, pili जो होता है वो इलोंगेटेड होता है, लंबा लंबा खिंचा हुआ होता है और ट्यूब की तरह होता है। Structure made up of a special protein, एक स्पेशल प्रोटीन से मिलकर बना होता है, लेकिन प्रोटीन का नाम इन्होंने नहीं बताया है। The fimbriae are small bristle like fibres supporting out of the cell in some bacteria. और फिम्बई भी, फिम्ब्रे भी एक तरीके का स्ट्रक्चर होता है जिसको हम ब्रिस्टल बोलते हैं, ठीक है, जो क्या करता है भाई, सपोर्ट करता है तुम्हारे को किसी भी चीज़ में अटैच करने के लिए। जैसे कि मान लो कोई भी स्टोन है या कोई भी पत्थर है तो उसको वो अटैच कर लेगा ब्रिस्टल के द्वारा।
To rock in stream and also to the host tissues, या वो किसी को खाना चाह रहा है तब रोक सकता है। देखो यहाँ पर हम एक तुम्हारे को दिखाते हैं स्ट्रक्चर, ये ट्यूब की तरह स्ट्रक्चर बन जाएगा तुम्हारा पिलाई का, ठीक है। ये क्या करेगी ट्यूब, कोई भी अगर जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर करना है तो इसके द्वारा जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन अगर हम फिम्ब्राई की बात करेंगे तो फिम्ब्राई इज ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं थोड़े थोड़े, ये ब्रांच भी, ब्रांच भी होते हैं कभी कभी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया था, देख लेना, ऐसे करके ब्रांच भी होते हैं। तो ये क्या करते हैं, देखो ये पहली बात तो चिपकने का भी काम करेंगे, किसी ना किसी पत्थर पे चिपक जाएंगे या इनको किसी को खाना है तब चिपक जाएंगे। मान लो ये बहर है तो ये सोचेंगे कि हम चिपक के यहीं रह जाएं, तो ये चिपकने का काम करते हैं और ये मदद करते हैं, ठीक है। या मान लो दूसरा बैक्टीरिया से जुड़ना है तब भी ये फिम्ब्रिया काम करते हैं। ओके, आगे देख लो, ribosome and inclusion bodies. In prokaryotes ribosome are associated with the plasma membrane of the cell. ये बोल रहा है कि जो राइबोसोम है वो पाया जाता है प्रोकैरियोट्स के अंदर, लेकिन, लेकिन प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर होगा, ठीक है, with the plasma membrane of cell. ये बोल रहा है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर हमारे पास ये सेल है, इस सेल की हमने ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाई तो इसके अंदर तुम्हारे को राइबोसोम देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? राइबोसोम, ऐसा बोल रहा है। आगे देखो, they are about 50 nanometre by 20 nanometre. इसका जो साइज होने वाला है वो 15 से 20 नैनोमीटर होने वाला है। Are made up of two sub unit, दो सब यूनिट से मिलकर बना होता है, 50 S and 30 S units, which when present together form 70 S. अगर हम इन दोनों को मिला दें तो ये 70 एस बन जाता है। देखो ये 70 एस कैसे बन गया मैं तुम्हारे को बता देता हूँ। जैसे कि मान लो अगर हमारे पास ये एक राइबोसोम का हिस्सा है और दूसरा ये वाला हिस्सा है, ठीक है, राइबोसोम का, तो ये वाला जो हिस्सा है वो 50 एस है, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है वो 30 एस है। और अगर तुम थोड़ा सा ध्यान से देखो तो 30 एस जो है ना वो इतना धसा हुआ है, तो ये जो है वो 10 एस, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे एट्टी एस माइनस टेन करेंगे तो हमारे पास सेवेंटी एस इस तरीके से आ जाता है। Okay, prokaryotic ribosome, ribosome are the site of protein synthesis. Ribosome का काम क्या है? प्रोटीन को सिंथेसिस करना या प्रोटीन को बनाना। सेवरल राइबोसोम में attach to a single mRNA. कुछ राइबोसोम ऐसे हैं जो एमआरएनए से जुड़ जाते हैं एंड फॉर्म अ चैन, और एक चैन बना लेंगे जिसको हम बोलेंगे पॉली राइबोसोम या polysome. The ribosome of polysome translate the mRNA into protein. अब ये इसको पॉलीसोम जो है ना वो ट्रांसलेट करेंगे एमआरएनए से प्रोटीन में, यानी कि हमारे पास मैसेंजर आरएनए जो है वो प्रोटीन में ट्रांसफर हो जाएगा। मैसेंजर आरएनए एक तरीके का हम ये कह सकते हैं कि वो मैसेज लेके जाता है और मतलब उसी हिसाब की उसको प्रोटीन चाहिए, ठीक है। ये आने वाले टाइम में तुम पढ़ोगे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, जब अपना वो चैप्टर स्टार्ट होगा तब। Inclusion bodies, river reserve material in prokaryotic cells are store in the cytoplasm. ये बोल रहा है कि ये भी स्टोर होता है साइटोप्लाज्म में in the form of inclusion body, inclusion body की फॉर्म में। These are not bound, ये भी किसी से बाउंड नहीं है by any membrane system and life free in the cytoplasm. ये ऐसे का ऐसा ही पड़ा रहता है साइटोप्लाज्म के अंदर। जैसे कि फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, क्या है? Phosphate granules और cyanophycean granules and glycogen granules, gas vacuoles are found in blue green algae and purple and green photosynthesis bacteria. ये सारे के सारे जो तुम्हारे को मैंने अभी बताया कि फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, साइनोफेशियन ग्रेन्यूल्स, ये पाए जाते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर और ये फ्रीली लाई होते हैं, ऐसे ही पड़े हुए होते हैं और इनके चारों तरफ कोई भी बॉन्ड नहीं प्रेजेंट होता, यानी कि कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता। जैसे कि राइबोसोम के चारों तरफ कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड प्रेजेंट नहीं होता, तो ऐसे ही इंक्लूजन बॉडी के अंदर कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन इसे याद रख लेना, कभी-कभी पूछ लिया जाएगा कि इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसके पास मेम्ब्रेन बाउंड नहीं प्रेजेंट होता, वहाँ पर वो तुम्हें दे देगा कि ग्रीन एंड पर्पल या ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, तब तुम्हारे को यही लगाना पड़ेगा, ठीक है। ओके, अब हम पढ़ेंगे eukaryotic cells. The eukaryotics include all the protista, plants, animals and fungi. देखो यूकैरियोटिक सेल्स देखो किस किस के अंदर देखने को मिलेंगे, प्रोटिस्टा में, प्लांट किंगडम में, एनिमल किंगडम में और फंजाई किंगडम के अंदर हमारे को यूकैरियोटिक सेल्स देखने को मिल जाएंगे। In eukaryotic cells there is an extensive compartmentalization of cytoplasm through the presence of membrane bound organelles. ये बोल रहा है कि यहाँ पर हमारे को क्या देखने को मिलेगा, इसमें हमारे को जो यूकैरियोटिक सेल्स है उसमें हमारे को मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनील्स देखने को मिलेंगे, और वो भी किसके अंदर, साइटोप्लाज्म के अंदर। और कंपार्ट मतलब अपने अपने कंपार्टमेंट में होंगे, ऐसा नहीं कि कोई भी कहीं भी पड़ा है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। जहाँ पर न्यूक्लियस होना चाहिए वहाँ पर न्यूक्लियस मिलेगा। आगे देखो, eukaryotic cell possess an organised nucleus with a nuclear envelope, लेकिन इसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो न्यूक्लियर इन्वेलप के अंदर होगा, यानी कि चारों तरफ तुम्हारे को मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी, किसकी, न्यूक्लियर की। In addition, eukaryotic cells have a variety of complex locomotory and cytoskeleton structure. जो तुम्हारे पास, अ, यूकैरियोटिक सेल्स है उसके पास बहुत ही बढ़िया कठोर सा लोकोमोटरी का एक तुम्हारे को वैरायटी देखने को मिल जाएगी, यानी कि अलग-अलग सेल के अंदर अलग-अलग तरीके का लोकोमोशन होता हुआ मिलेगा। और साइटोस्केलेटन यानी कि उसका जो ढांचा है सेल का, तो वो भी तुम्हारे को वेरी होगा, यानी कि वेरी का मतलब होता है कि अलग-अलग सेल का अलग-अलग ढांचा होगा और वो अलग-अलग तरीके से चलेगी या मूवमेंट करेगी। Their genetic material is organise into chromosome, लेकिन इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो ऑर्गेनाइज होता है। कैसा होता है, ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज का मतलब होता है कि एक तरीके से मैनर में, ऐसा नहीं कि भाई रैंडमली पड़ा है, कहीं भी पड़ा है, कोई मतलब ही नहीं है, नहीं। लेकिन यूकैरियोटिक के अंदर जो भी जेनेटिक मटेरियल होगा वो बिल्कुल एकदम तसल्ली से फिट होगा और फिट होकर क्रोमोसोम बना लेगा, ठीक है। All eukaryotic cells are not identicals, लेकिन हर यूकैरियोटिक सेल्स को हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। अब देखो डॉट लगा दिया, देखो plant and animal cells are different, लेकिन ये बोल रहा है कि प्लांट और एनिमल सेल को जरूर हम वेरीफाई कर लेंगे या आइडेंटिफाई कर लेंगे। फॉर्म पोजेस सेल वॉल, किस वजह से, सेल वॉल की वजह से, प्लास्टिड की वजह से और लार्ज सेंट्रियोल वैक्यूल की वजह से हम पता कर पाएंगे कि ये जो है वो सेल वॉल या ये जो सेल है वो प्लांट की है या एनिमल की है। Which are absent in animal cell, जो कि एब्सेंट होगी एनिमल सेल के अंदर। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये आ सकता है what is difference between animal cell and the plant cell. तो यहाँ पे बता सकते हो कि प्लांट सेल जो होगी उसके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट होती है, प्लास्टिड प्रेजेंट होती है और लार्ज सेंट्रल वैक्यूल प्रेजेंट होता है। लेकिन एनिमल सेल की अगर हम बात करेंगे तो उसके अंदर सिर्फ हमारे को सेंट्रियोल्स देखने को मिलता है, ठीक है। On the other hand, animal cells have centriole which are absent in almost all plant cell. देखो सेंट्रियोल जो है वो प्रेजेंट होता है एनिमल सेल के अंदर, लेकिन सारे के सारे प्लांट में सेंट्रियोल जो है वो बिल्कुल भी नहीं पाया जाता है, ठीक है। ऑलमोस्ट का मतलब बिल्कुल भी नहीं पाया जाने वाला, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर हमारे पास स्ट्रक्चर है एक प्लांट सेल का। अब इसको हम प्लांट सेल किस तरीके से बोल सकते हैं, देखो पहली चीज़ ये है कि ये जो है हमारे पास, ये हमारे पास है हेक्सागोनल, ऐसा मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि इसके चार कोने बनने वाले, चार नहीं छः यार, सॉरी हेक्सा का मतलब होता है छः ना, हाँ ओके। तो, तो यहाँ पर छः कोने बनने वाले हैं, तो इस वजह से मैं बोल सकता हूँ कि ये एक प्लांट सेल है। दूसरी चीज़ क्या है कि मैं इसके अंदर क्या देखूंगा, गैस वैक्यूल देखूंगा या मैं बोल सकता हूँ वैक्यूल देखूंगा, तो इसकी वजह से भी मैं बोल सकता हूँ कि ये क्या है, एक प्लांट सेल है। और अपनों ने प्लास्टिड की बात की थी, ठीक है, इसमें प्लास्टिड दे रखा है क्या, नहीं दे रखा है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मोडेस्मेटा से भी कह सकते हो कि ये आ, जो है वो प्लांट सेल है। तो हम देख लेते हैं, देखो यहाँ पर क्या हमारे को न्यूक्लियस देखने को मिला, ये न्यूक्लियोलस है, ये हमारे पास गोल्जी एपरेटस है, न्यूक्लियर इन्वेलप है, ठीक है, जिसकी हम बहुत बार बात कर रहे थे, तो ये भाई यूकैरियोटिक के अंदर प्रेजेंट होता है न्यूक्लियर इन्वेलप। फिर हमारे को प्लाज्मा मेम्ब्रेन देखने को मिली, वैक्यूल, मिडिल लैमिला बीच के अंदर पाई जाती है मिडिल लैमिला, सेल वॉल देखने को मिली, माइटोकॉन्ड्रिया जो कि पावर हाउस है, राइबोसोम फोटोसिंथ वो करता है, क्या बोलते हैं इसको, प्रोटीन का सिंथेसिस, क्लोरोप्लास्ट फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, साइटोप्लाज्म इज अ फ्लूइड, परऑक्सीसोम, ये ऐसे ऑर्गेनिल्स होते हैं पड़े हुए, ये भी हेल्प करते हैं तुम्हारे को फोटोसिंथेसिस में। माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये धागेनुमा स्ट्रक्चर माइक्रोट्यूब्यूल्स कहलाते हैं, माइक्रो का मतलब छोटे छोटे, ट्यूब्यूल्स का मतलब ट्यूब की तरह, प्लाज्मोडेस्मेटा ये लेयर हो गई तुम्हारी, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लाइसोसोम और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये हमारा था प्लांट सेल का स्ट्रक्चर, जो कि तुम्हें एक दो बार ज़रूर बनाना पड़ेगा, तब तुम्हारे को सारा का सारा याद हो जाएगा। अब देख लो यहाँ पर हमारे पास आया एनिमल सेल। तो एनिमल सेल को हमने कैसे पहचाना, पहली बात माइक्रोविलाई अगर तुम्हारे को देखने को मिल जाए तो तुम बोलोगे ये एनिमल सेल है। दूसरी चीज़ अगर इसके अंदर सेंट्रियोल्स देखने को मिल जाए तब तुम बोलोगे कि ये क्या है, एक एनिमल सेल है। और इसमें एब्सेंट क्या होने वाला है, इसमें देखो एब्सेंट होने वाला है सेल वॉल, तो इसके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती है, इसके अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। आगे देख लो परऑक्सीसोम हो गया, lysosome, ribosome, mitochondria, rough endoplasmic cytoplasm तो सेम ही रहता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस ये भी सेम रहता है, ये भी सेम रहता है, गोल्जी अपरेटस ये भी सेम रहता है, लेकिन इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट नहीं प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर हमारे पास दोनों स्ट्रक्चर हमने देख लिए, प्लांट सेल्स के और एनिमल सेल्स के। Let us now look at individual cell organelle to understand their structure and function. ये बोल रहा है कि चलो भैया पढ़ते हैं उसके स्ट्रक्चर को और उसके फंक्शन को कि ऑर्गेनिल्स कैसे कैसे वर्क कर रहे हैं। ऑर्गेनिल्स का मतलब होता है कि ये जो तुम्हारी सेल है इसके अंदर ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये ऑर्गेनिल कहलाएगा, ये जो तुम्हारा सेंट्रियोल है ये ऑर्गेनिल कहलाएगा, ठीक है, ये पैरोक्सिज्म है ये ऑर्गेनिल कहलाएगा, ओके।